Welcome back दोस्तों, आज हम लाए हैं एक ऐसी कोरियन फ़िल्म जो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। ये फ़िल्म 2018 में रिलीज़ हुई थी और इसका नाम है human space time and human. Film बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पर इसमें कुछ डिस्टर्बिंग सीन्स है, इसलिए बच्चे इस वीडियो को ना देखें। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए। यूट्यूब का नोटिफिकेशन ऑन रखिए। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। अब चलते हैं फ़िल्म के अंदर। फ़िल्म की शुरुआत में एक पुराने शिप को दिखाते हैं जिसे वर्ल्ड वॉर टू में यूज़ किया गया था। इसे रिपेयर वगैरह करके लगभग साठ लोग इसमें क्रूज पे निकले होते हैं। ये है कोरिया का अगला प्रेसिडेंट ली और ये उसका बेटा एडम। इसी शिप में बॉस नाम का एक गैंगस्टर और उसके आदमी भी है। बॉस कहता है कि अगर आपको कुछ चाहिए तो बताइए, मैं तुरंत कर दूँगा। ली कहता है जब ज़रूरत पड़ेगी तो बता दूँगा। दूसरी ओर एक बुज़ुर्ग वहाँ पड़ी मिट्टी निकाल कर एक छोटे कप में डाल रहा होता है। मूवी की हीरोइन ईव अपने बॉयफ्रेंड जोई के साथ बैठी होती है। वो पूछती है कि आप इस छोटे से कप में मिट्टी क्यों भर रहे हैं, लेकिन बुज़ुर्ग जवाब देने की बजाय ईव को देखकर स्माइल करता है। प्रेसिडेंट को एक स्पेशल वीआईपी केबिन दिया जाता है। ये देखकर तीन कॉल गर्ल्स पूछती है कि हम भी उतने ही पैसे दे रही है, फिर उस आदमी को स्पेशल केबिन क्यों मिल रहा है। बॉस उन्हें डांटने लगता है। तब जोई भी उन लड़कियों को ही सपोर्ट करता है। इस पर बॉस के आदमी उसे धमकाते हैं कि जान प्यारी है तो अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर बाहर चले जाओ। ईव भी घबरा कर उसे बाहर ले आती है। ली का लंच भी शानदार होता है, लेकिन बाकी पैसेंजर्स को नॉर्मल खाना मिलता है। जोई को फिर गुस्सा आता है, लेकिन इस बार भी बॉस उसका मुँह बंद करने की कोशिश करता है। तभी ली माफ़ी माँगता है कि उसने दूसरे पैसेंजर्स के बारे में नहीं सोचा, लेकिन कल से मैं भी वही खाऊँगा जो दूसरे लोग खाएँगे। यहाँ पर सभी समान है, किसी को स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिलेगा। तभी वो बुज़ुर्ग तरबूज के बीज निकाल कर उन कप्स में रखता है जिसमें वो मिट्टी भर रहा था। ये शायद पौधे उगाने की कोशिश कर रहा है। उसके पास मुर्गी के दो अंडे भी होते हैं जिन्हें वो इंक्यूबेटर में रखकर उन्हें सेकने की कोशिश करता है। वो आलू को भी काट कर एक ग्लास में उगाने की कोशिश करता है। एव उसे देखकर हैरान होती है कि ये ऐसा क्यों कर रहा है। कॉल गर्ल्स गैंगस्टर्स के साथ बिज़ी होती है और यहाँ ली ईव को घूमने लगता है। बॉस कहता है कि मैं उसे आपके पास ले आऊँगा। अगले सीन में बॉस के आदमी जोई को मारकर ईव के साथ ज़बरदस्ती करते हैं। बॉस जोई को चाकू मारकर उसे समुद्र में फेंक देता है और ईव को उठाकर ली के पास ले जाता है। उसके बाद ली और ली के बाद उसका बेटा सभी ईव का फ़ायदा उठाते हैं। जब ईव को होश आता है तो वो जानती भी नहीं कि उसके साथ क्या हुआ है। वो जोई को ढूंढती है और बॉस को मारने लगती है। बॉस कहता है कि मैंने जोई को मारकर पानी में फेंक दिया। वो बेचारी रोते हुए अपने कमरे के पास जाती है तो वहाँ जोई का शू पड़ा होता है और खून ही खून। ईव भी पानी में कूद कर मर जाना चाहती है, लेकिन बुज़ुर्ग उसे बचा लेता है। सारे पैसेंजर शराब पीकर नशे में पड़े होते हैं। अगले दिन जब वे उठते हैं तो देखते हैं कि उनका शिप पानी में नहीं, आसमान में उड़ रहा है। सब चिल्लाने लगते हैं, पर बुज़ुर्ग चुपचाप खड़ा देख रहा होता है। ईव को उस पर शक होता है और वो उसे फॉलो करती है। बुज़ुर्ग जो बीज बो रहा था उसमें से छोटे पौधे निकल आए थे और अंडों में से भी चिकन निकल आए थे। ली शिप के कैप्टन से पूछता है कि ये शिप हवा में आया कैसे। कैप्टन खुद भी नहीं जानता कि क्या हो रहा है और कहता है कि रेडार भी काम नहीं कर रहा, खाना भी अगले दो तीन दिनों में खत्म हो जाएगा। अब सारे पैसेंजर्स फ़ूड कैबिन का डोर तोड़ने लगते हैं। ली कहता है कि प्लीज़ लड़ो मत, खाना सबको इक्वली बांटा जाएगा, पर वे नहीं मानते। बॉस उन्हें गन पॉइंट पर चुप करा देता है। अब ली कैप्टन से कहता है कि उन लोगों को खाना दो या ना दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे और मेरे बेटे को खाना ठीक Time पे पहुंच जाना चाहिए। अब कैप्टन और शिप के क्रू मेंबर्स डिस्कस करते हैं कि ये लिए एकदम लालची निकला, लेकिन हम उसके लिए दूसरों को भूखा नहीं रख सकते। उसके आदमियों के पास गन है, इसलिए वो सबको धमका रहा है। अगर उसका सामना करना है तो हमें भी वेपन्स की जरूरत पड़ेगी। ये वर्ल्ड वॉर टू का शिप है, मतलब इसमें कहीं ना कहीं वेपन्स जरूर होंगे। ये कहकर वे उस शिप में वेपन्स को ढूंढते हैं। उन्हें ग्रेनेड्स का एक बॉक्स मिलता है। यहाँ पैसेंजर्स को सिर्फ एक राइस बॉल दिया जाता है। वे चिल्लाते हैं कि इस राइस बॉल से कैसे पेट भरेगा, लेकिन सर्वर कहता है कि यही सबको दिया जा रहा है। ये कहकर वो चला जाता है, लेकिन पैसेंजर्स उसे फॉलो करके ली के कैबिन में पहुंचते हैं। तो देखते हैं कि ली और उसके आदमी तरह तरह की डिशेस खा रहे हैं। पैसेंजर्स को बहुत गुस्सा आता है, पर बॉस फिर से गन दिखाकर धमकाता है। पैसेंजर्स भी डर कर वहाँ से चले जाते हैं। यहाँ ए बुजुर्ग से फिर पूछती है कि आप ये पौधे क्यों उगा रहे हैं। बुजुर्ग स्माइल के अलावा और कुछ जवाब नहीं देता। ली कैप्टन से पूछता है कि आखिर ये शिप कहाँ जा रहा है। वो कहता है मैं नहीं जानता। ली उसे चाटा मार देता है। इस पर कैप्टन को बहुत गुस्सा आता है। फिर ईव सीधे ली के पास जाकर उसे खूब डांटती है। जब बॉस उसे पकड़ने आता है तो ली का बेटा एडम ईव को बचा लेता है और दोनों बुजुर्ग के पास जाते हैं। बुजुर्ग को पौधे लगाते हुए देखकर वो हैरान रह जाते हैं। यहाँ कुछ पैसेंजर्स खाना चुराने की कोशिश करते हैं, लेकिन बॉस के आदमी उन्हें देखकर खूब पीटते हैं। वे दूसरे पैसेंजर्स को वार्न करते हैं कि अगर किसी ने खाना चोरी किया तो उनका भी यही हाल होगा। इस कारनामे के लिए ली बॉस को शाबाशी देता है। कैप्टन की टीम एक पाइप के जरिए उनकी बातें सुन लेती है। कैप्टन कहता है कि अगर ये लोग जिंदा रहे तो बाकी पैसेंजर्स को मार डालेंगे, इसलिए हमें ली, बॉस और उनके आदमियों को खत्म करना होगा। वह बॉस ली को उसकी सेफ्टी के लिए एक गन देता है। दोपहर को ली चिकन खा रहा होता है और एक लेग पीस को पैसेंजर्स के पास फेंकता है। एक लेग पीस के लिए वहाँ धक्का मुक्की हो जाती है क्योंकि किसी भी पैसेंजर्स को खाना नहीं मिला है। एडम अपने बाप को डांटता है कि आप इतने बेरहम क्यों हैं? ली कहता है कि अगर हमें जीना है तो दूसरों को मारना ही पड़ेगा, ये भी एक एंटरटेनमेंट है, देखकर एंजॉय करो। इतने में ईव आकर फिर ली पर बरस पड़ती है। तभी बॉस कहता है कि अगर ज्यादा बोलोगी तो तुम्हारे बॉयफ्रेंड की तरह तुम्हें भी समुद्र में फेंक दूंगा। पर तभी एडम उसे रोक देता है और ईव को वहाँ से ले जाता है। इस बीच बॉस के गैंग का एक आदमी जिसका नाम बिगी है, वो एक कपल से पैसे लेकर उन्हें एक्स्ट्रा खाना देता है, लेकिन बाकी लोग उनका खाना छीन लेते हैं। इतने में आता है बॉस। वो पूछता है कि तुम लोगों को ये खाना किसने दिया? वे बिगी की ओर इशारा करते हैं। अब बॉस बिगी की धुलाई करता है। इतने में ली आकर पूछता है तो बॉस कहता है कि सॉरी सर, मेरी लापरवाही की वजह से ये हो गया। इस पर ली बॉस को थप्पड़ मार देता है। अब बॉस का आदमी भड़क जाता है कि हमारे लीडर को ही चाटा मार दिया, अब हम तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। ली कहता है कि मैं तुम्हारे लीडर को शूट कर दूंगा। इस पर बॉस अपने आदमियों को चुप करा देता है। अब ली बॉस को अकेले में ले जाकर कहता है कि सॉरी मेरे दोस्त, सबके सामने तुम्हें मारना पड़ा, मैं चाहता था कि सबको मुझसे डर लगे, इसलिए ऐसा किया। बॉस भी बेशर्म होता है और कहता है कि कोई बात नहीं सर, प्रेसिडेंट से मार खाना भी एक वरदान है। यह बुजुर्ग शिप के बाथरूम से कलेक्ट किए गए पेशाब को पौधों पर डालता है। ये पूछती है कि इससे पौधे कैसे बड़े होंगे। हमेशा की तरह बुजुर्ग चुप ही रहता है और सिर्फ स्माइल करता है। इतने में ईव को उल्टी आ जाती है। उसे पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है। ये उसके बॉयफ्रेंड का बच्चा नहीं बल्कि बॉस के आदमियों में से किसी का है, इसलिए ईव एक चाकू अपने पेट में घुसाने जाती है, पर ऐन वक्त पर बुजुर्ग उसे रोक लेता है और उसके हाथ पैर बांध देता है। ईव प्रॉमिस करती है कि वो ऐसा कभी नहीं करेगी। तब जाकर बुजुर्ग उसके हाथ पैर खोलता है। वहाँ बॉस के आदमी कॉल गर्ल्स को अपने कमरे में ले जाकर मस्ती करते हैं और उन्हें अच्छा खाना देते हैं। एडम ये सब देख लेता है और वो ये भी जान जाता है कि ईव प्रेग्नेंट है। वो अपना खाना खाते वक्त कुछ केक पीस छुपा लेता है और उन्हें ईव को देता है। ईव उसे देखना तक नहीं चाहती क्योंकि वो जानती है कि दूसरे आदमियों के साथ एडम ने भी उसका फायदा उठाया था। एडम माफी मांगता है और कहता है प्लीज इसे ले लो, पर ईव साफ इनकार कर देती है। तभी बुजुर्ग केक लेकर ईव को देता है और वो खाती है। शाम हो जाती है और अब लोग भूख सहन नहीं कर पाते और फूड कैबिन में घुसकर खाना लूटने लगते हैं। ली एक आदमी को शूट कर देता है और वार्न करता है कि जो जो खाना उठाया है वही का वही रख दो, वरना सबको मार डालूंगा। इस पर लोग सब कुछ वापस रख कर चले जाते हैं। उस मरे हुए आदमी को बुजुर्ग अपने कमरे में ले आता है और उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े करके उन्हें पीसता है, फिर उसे खाद बनाकर पौधों में डालता है। ईव एकदम शॉक हो जाती है कि ये बुजुर्ग आखिर है कौन। यहाँ कैप्टन ली के रूम में एक ग्रेनेड फेंक कर उसे लॉक कर देता है, लेकिन ऐन वक्त पर वो ग्रेनेड को दूर फेंक कर बच जाता है। अब ली कैप्टन के सर पर गन रखकर पूछता है कि ये ग्रेनेड कहाँ से मिला। कैप्टन को बताना पड़ता है। इस तरह ली ग्रेनेड का पूरा बॉक्स उठा लेता है। ली के क्रिमिनल ब्रेन में एक प्लान आता है कि क्यों ना मैं ग्रेनेड से बाकी सारे पैसेंजर्स को उड़ा दूं, तब तो मुझे और मेरे बेटे को सारा खाना मिलेगा। एडम अपने पिता को लेकर परेशान है कि वो इतना बेरहम क्यों है। ईव कहती है कि वो बुजुर्ग आदमी मुझे हर समय बचा लेता है, जरूर कोई वजह है जो वो ऐसा कर रहा है। जब मैं समुद्र में कूदने वाली थी तब उसी ने बचाया, फिर मैंने अपना पेट चीरना चाहा तब भी उसने मुझे रोका। शायद वो मेरे पेट में पल रहे बच्चे की सुरक्षा करना चाहता है। दूसरी ओर ली ने सारे पैसेंजर्स को खत्म करने का फैसला कर लिया है, पर बॉस के आदमी अपना हवस पूरा करने के लिए उन कॉल गर्ल्स को एक कमरे में बंद कर देते हैं ताकि वो ग्रेनेड ब्लास्ट में ना मरे, लेकिन उनमें से दो लड़कियां बचकर बाहर आ जाती है। अब बॉस अनाउंस करता है कि एक कमरे में आप लोगों के लिए बहुत सारा खाना रखा गया है, जिसे चाहिए वहां जाकर ले लो। ये सुनकर सभी उस रूम की ओर भागते हैं। ईव भी जाने लगती है, पर इस बार भी बुजुर्ग उसे रोक लेता है। बाकी पैसेंजर्स उस कमरे में पहुंचते हैं तो वहाँ कुछ नहीं होता। बॉस के आदमी उस कैबिन को लॉक कर देते हैं और बॉस एक होल से ग्रेनेड्स अंदर फेंकता है। कुछ लोग बचकर बाहर आने लगते हैं तो बॉस के आदमी उन पर वार करते हैं और खत्म कर देते हैं। जब वायलेंस हद पार कर जाता है तो पैसेंजर्स भी बॉस के आदमियों को पीटने लगते हैं और जो हाथ लगा उससे मारने लगते हैं। इस तरह सब एक दूसरे को खत्म करने में लगे होते हैं और पूरा शिप लहू लुहान हो जाता है। अब इस शिप पर सिर्फ एक बुजुर्ग, एक कॉल गर्ल, बॉस, ली और उसका बेटा एडम बचे होते हैं। बाकी सब मर चुके हैं। ली पूछता है कि कैप्टन कहाँ गया, जल्दी से उसे ढूंढो। यहाँ कैप्टन सारा खाना जला देता है क्योंकि इस खाने के लिए ही ली सबको खत्म कर रहा था। अब सभी साथ मिलकर मरेंगे। ये देखकर बॉस कैप्टन को मार डालता है और जला हुआ खाना खाने लगता है, लेकिन वो खा नहीं पाता। अब इन्हें खाना है तो इन लाशों को खाना पड़ेगा, लेकिन ये भी एक दो दिन में सड़ जाएंगे। अब बुजुर्ग उन लाशों के टुकड़े करने लगता है और ईव के हाथ में भी चाकू देता है। ईव भी रोते हुए उन्हें कट करती है। फिर लाशों के मांस को पीस कर वो पौधों के लिए खाद बनाते हैं। फिर वो बची हुई लाशों के मुंह में कुछ पौधों के बीज डालता है और उनके मुंह में खाद और मिट्टी भर देता है। उसका विश्वास है कि इस तरह से बीज पौधा बन जाएंगे। ईव नहीं जानती कि वो ये सब क्यों कर रहा है, फिर भी वो उसके साथ मिलकर पौधे लगाती है। एडम अपने बाप को डांटता है कि देख लिया आपने प्लान का नतीजा, सब मर गए और खाना भी राख हो गया, अब क्या खाओगे। इस पर ली कहता है कि मैंने बिल्कुल ठीक किया, अगर मुझे मारकर खाने की नौबत आए तो तुम जरूर मुझे मार डालना और अगर मुझे जरूरत पड़ी तो मैं तुम्हें मारकर खाऊंगा। दिन गुजरते हैं और हमें दिखाते हैं कि बुजुर्ग के लगाए हुए पौधे इंसान के मांस से जल्द ही बड़े हो रहे हैं और वो चिकन्स अब मुर्गा और मुर्गी बन गए हैं। ईव पूछती है कि दादाजी हम इंसान का मांस खाने के बजाय क्यों ना इन मुर्गियों को खा ले। बुजुर्ग जो एक शब्द भी नहीं बोल रहा था वो पहली बार कहता है कि हम मुर्गियों को खाएंगे तो उसके बाद क्या खाएंगे, इसलिए हमें सिर्फ अंडों को खाना है जिससे कि मुर्गियां जिंदा बची रहेगी और फिर से अंडा देंगी। उन्हें बड़ा करके हमें और अंडे मिलेंगे। इस तरह करते करते हमारे पास कई मुर्गियां आ जाएंगी, तभी हम मुर्गियां खाएंगे। यहाँ ईव को जिंदा देखकर बॉस उसे मारने आता है, लेकिन एडम उसे रोककर कहता है कि अगर इसे मारना है तो पहले मुझे मार डालो। अब बॉस एडम को मारने पे उतर आता है, तभी ली आकर गुस्से में बॉस को शूट करता है। गोली उसके हाथ में लगती है। ली दूसरी बार शूट करता है लेकिन उसमें गोली नहीं होती। दरअसल जब बॉस ने ली को गन दी थी तो जानबूझकर उसमें सिर्फ तीन गोलियां डाली थी। ली पहले से दो गोलियां चला चुका था और अब तीसरी गोली भी चल चुकी है। अब बॉस ली को अपने गन से शूट करके मार डालता है और एडम ईव को वहां से घसीट कर ले जाता है। अब एडम ईव को लेकर वहां से भागता है और बॉस उनका पीछा करता है। इतने में बुजुर्ग वहां आकर मरे हुए ली के पेट में एक बीज बोकर चला जाता है। ईव का पीछा करते हुए बॉस एक कमरे में जाता है जहां वो कॉल गर्ल होती है। बॉस गन पॉइंट पर उसके साथ जबरदस्ती करता है, लेकिन वो लड़की मौका पाकर बॉस के कान को काट लेती है। बॉस उसे भी शूट कर देता है। फिर वो ईव को ढूंढ निकालता है, लेकिन एडम उससे लड़ता है। इस बीच ईव बॉस का गन उठाकर उसे ही शूट कर देती है। फिर वो बॉस का शर्ट खोलकर उसके घाव में एक बीज घुसा देती है। कुछ दिन बाद वो बीज जो बुजुर्ग और ईव ने लाशों के अंदर बोए थे वे अब पौधे बनने लगते हैं। एडम को बहुत भूख लगती है और वो बुजुर्ग से कहता है कि प्लीज वो मुर्गी मुझे दीजिए, मैं काट कर खा लूंगा। पर बुजुर्ग मुर्गी नहीं देता, बल्कि कोई और मांस का टुकड़ा देता है। कुछ दिन बाद वो फिर बुजुर्ग से खाना मांगता है तो वो फिर से मांस का टुकड़ा देता है। ईव जानना चाहती है कि बुजुर्ग को मांस का टुकड़ा कहाँ से मिल रहा है, लेकिन इस पर भी बुजुर्ग सिर्फ स्माइल करता है। और तब दिखाते हैं कि जब भी एडम खाना मांगता है तब बुजुर्ग खुद अपना मांस काट कर उसे देता था। एक दिन बुजुर्ग अपने शरीर के वो सारे पार्ट्स काट देता है जो वो काट सकता था। अपने शरीर के हिस्सों को एक बकेट में डालकर वो पानी में कूद गया था। ये जानकर ईव बहुत दुखी होती है। बुजुर्ग के बॉडी पार्ट्स खाकर ये दोनों कुछ दिन सरवाइव कर लेते हैं। जब वो भी खत्म हो जाता है तो एडम एक मुर्गी को काटने जाता है, लेकिन ईव उसे मना करते हुए कहती है कि तुम चाहो तो मेरा हाथ काट लो, लेकिन दादाजी ने इतनी मुश्किल से इन मुर्गियों को पाला है, तुम इन्हें मत काटो। पर एडम नहीं मानता और मुर्गी को काटने जाता है, लेकिन इससे पहले कि वो मुर्गी को कुछ करे, ईव एक कुल्हाड़ी से एडम को मार डालती है। दरअसल वो जानती थी कि इन मुर्गियों को बचाने के लिए उस बुज़ुर्ग ने खुद अपने शरीर के टुकड़े टुकड़े कर लिए। मतलब ये मुर्गियाँ उन्हें इतनी इंपॉर्टेंट लगी, इसलिए ईव को लगा कि एडम को ज़िंदा रखने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन मुर्गियों को बचाना। अब इस पूरे शिप में ईव अकेली है। जब उसे भूख लगती है तो वो एडम का मांस खा लेती है। इस तरह कुछ और दिन बीतते हैं। अब दादाजी के बोए हुए तरबूजों के बीच बड़े बड़े पौधे बन गए हैं और उनमें तरबूज उगने लगे हैं। ईव उन फलों को और आलू वगैरह खाकर ज़िंदा रहती है। वो मुर्गियाँ अब और बड़ी हो गई है और अंडे भी देती है। देखते ही देखते ईव अपने बच्चे को जन्म देती है और उसे उसी शिप के अंदर पालने लगती है। धीरे धीरे वो शिप एक जंगल बन जाता है। अब ईव का बेटा और बड़ा हो गया है। तब कैमरा उस जंगल से जूम आउट करता है तो हमें पता चलता है कि वो शिप अब जंगलों से भरा एक पहाड़ बन चुका है। ऐसा लगता है जैसे धरती पर इंसान मिट चुके हैं और इस शिप पर बने पहाड़ के अलावा और कहीं पर भी इंसान नहीं है। और इसी के साथ ये मूवी यहाँ खत्म होती है। डिस्टर्बिंग होने के बावजूद इस मूवी में आज की दुनिया छुपी हुई है। पहले जब इस शिप का क्रूज शुरू हुआ तो ली अपने स्वाद के लिए लोगों में भेदभाव करता है। इस ऊंच नीच की वजह से शिप के लोग खाने के लिए तरस जाते हैं और एक दूसरे को खत्म कर डालते हैं। ऐसे विनाश के बीच भी एक आदमी इस दुनिया को फिर से ज़िंदा करने की कोशिश करता है और वो है बुज़ुर्ग आदमी। उसने कुछ बीजों के ज़रिए ये काम कर दिखाया। वो प्रकृति की अहमियत जानता था और वो नहीं चाहता था कि उसके साथ सब कुछ खत्म हो जाए, इसलिए उसने ईव को ज़िंदा रखा और उसे सब कुछ सिखाया। बुज़ुर्ग से ये सब सीखकर अब ईव इस बेजान शिप को पहाड़ बना चुकी है और उसमें सरवाइव कर रही है। इसलिए घर के बुज़ुर्ग अगर टमाटर या कोई और पौधा उगाना चाहे तो ये मत सोचना कि इस एक टमाटर के पौधे से दुनिया की भूख थोड़े ना मिटेगी। ऐसे छोटे छोटे पौधे ही एक दिन इस दुनिया को बचाएँगे। खासकर टमाटर उगाना तो हर घर में बनता ही है है ना? तो दोस्तों, कैसी लगी ये मूवी? अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, स्टोरी अच्छी लगी हो, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखिए and thank you for watching.